धान की जो पैदावार होती है वो निर्भर करती है कि भाई आपने पहली यूरिया कब डाली और उसमें क्या क्या मिलाकर डाला, उसके बाद दूसरी यूरिया कब डाली, उसमें भी क्या क्या मिलाकर डाला, और एक आखिरी यूरिया किस कंडीशन पर डालनी होती है, तब जाके आप एक बम्पर पैदावार की उम्मीद ले सकते हैं। सो अगर आप इस तरीके से dhan ki kheti करते हो तो भाई आप उन 10% लोगों में से हो जो फार्मिंग को अपना पैशन मानते हैं। क्योंकि होता क्या है कि किसी भी पौधे को 16-17 जरूरी पोषक तत्व चाहिए होते हैं अपनी संपूर्ण ग्रोथ एंड डेवलपमेंट के लिए। सो आपको क्या करना है कि इन सभी पोषक तत्वों को इन तीनों यूरिया में बारी बारी से देते रहना है, तब जाके हमारी मिट्टी में इन पोषक तत्वों की कमी देखने को नहीं मिलेगी। अगर आप अकेली डीएपी या फिर यूरिया से धान की खेती करते हो तो भाई आप फिर मिट्टी से सारे पोषक तत्वों को खत्म कर रहे हो। सो आप इन सब पोषक तत्वों को बारी बारी से धान की फसल में देते रहना है, तब जाके आप धान की फसल से एक बम्पर पैदावार की उम्मीद लगा सकते हो। नहीं तो जैसे हर साल खेती करते आए हो तो वैसे ही एक नॉर्मल उत्पादन की उम्मीद देखने को मिलेगी। तो चलिए जानते हैं कि भाई पहली, दूसरी और तीसरी यूरिया में क्या क्या मिलाकर डालें और इसे कब कब देना है। किसान वीरों, हमें धान रोपाई के 8 से 10 दिन बाद पहले यूरिया डालनी है। साथ में कोई भी अच्छी क्वालिटी का दानेदार ग्रोथ प्रमोटर ये जरूर ले लेना है। हमने तो शुरू में ही 25-30 केजी प्रति एकड़ डीएपी के साथ माइक्रोराइजर डाल दिया था और उसके बाद फिर धान की रोपाई कर दी थी। सो आपको भी अपनी पहली यूरिया के साथ एक बढ़िया सा ग्रोथ प्रमोटर जरूर ले लेना है, क्योंकि ग्रोथ प्रमोटर ये सब सीविड एक्सट्रैक्ट से बने होते हैं। जैसे कि आप ले सकते हो सागरिका हो गया, बायोविटा हो गया या फिर एक्सट्रूड हो गया, और भी बहुत सारे दानेदार ग्रोथ प्रमोटर ले सकते हो। ये सब जल्दी से जल्दी जड़ों का विकास करके पौधों को ताकतवर बनाएंगे, फिर पौधे बहुत कम मरेंगे। सो यूरिया प्लस जाइम के साथ एक हमें लेना है कीटनाशक। कीटनाशक हमें इसलिए लेना है क्योंकि धान की रोपाई के 4 से 5 दिन बाद जमीन में एक बिल्कुल बारीक लाल कीट ये अपने आप ही खेत में पैदा हो जाता है और इस कीट की बढ़वार बहुत तेजी से होती है। ये कीट पौधों की जड़ों के आसपास ही रहता है और नई जो सफ़ेद जड़ें होती हैं उनको खाते रहता है, जिसके कारण पौधों की ग्रोथ फिर वहीं पर रुकी रहती है, जड़ें काली भूरी हो जाती हैं। इसलिए यूरिया प्लस जाइम के साथ एक कीटनाशक हमें जरूर लेना है। कीटनाशक में आप ले सकते हो 500 सौ एम एल क्लोरो प्लस साइपर या फिर 500 सौ एम एल बाइफेंथ्रिन, या आप ले सकते हो 250 एम एल अमीडाक्लोप्रिड, या फिर आप 250 एम एल प्रति एकड़ थायमथॉक्सन थर्टी एफ एस भी ले सकते हो। इनमें से कोई भी एक कीटनाशक को यूरिया प्लस जाइम के साथ अच्छे से मिलाकर हमें छींटा दे देना है। और ये हो गया हमारा पहले यूरिया में हमें क्या क्या मिलाकर डालना चाहिए। सो फिर हमें दूसरी यूरिया खाद डालनी है। ये हमें पहले यूरिया खाद के 10 से 12 दिन बाद डालनी है, मतलब धान रोपाई के 20-22 दिन बाद हमें दूसरी यूरिया खाद डालनी है। इसमें हमें लेना है 5 किलोग्राम मोनोजिंक प्लस 3 किलोग्राम 80% डब्ल्यू डी जी वाली सल्फर। मगर जिंक हमने पहले यूरिया खाद में इसलिए नहीं डाला है क्योंकि 8 से 10 दिन बाद फसल की रूट और टिलर्स ये सब बन रहे होते हैं और ना ही पौधों में जिंक की कमी देखने को मिलेगी। और इसके अलावा अगर हमने धान रोपाई के समय डीएपी या फिर एसएसपी खाद डाली है तो फिर हमें डीएपी या फिर एसएसपी खाद के कम से कम 15 से 20 दिन बाद ही जिंक डालनी होती है। इसलिए धान की फसल में 20-22 दिन बाद ही जिंक डालनी है। अगर हम इस समय जिंक नहीं डालते हैं तो भाई पत्तों में भूरे रंग के दाग धब्बे बनना शुरू हो जाते हैं और फिर फसल के कल्ले बहुत कमज़ोर दिखाई देते हैं। और इसके अलावा बात करें सल्फर की, तो सल्फर ये पौधों में protein, amino acid, vitamin, activates various enzyme और क्लोरोफिल बनाने में बहुत ज़रूरी होता है और ये फसलों में पीलेपन को दूर भी करता है। इसके अलावा सल्फर ये एक कॉन्टैक्ट फंगिसाइड है, टॉनिक है और ये खाद का काम भी करता है। मतलब कि आप ऐसे समझें कि नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटाश के बाद सल्फर ये चौथे नंबर की खाद होती है। इसलिए जिंक और सल्फर को दूसरी यूरिया में जरूर ही दे देना है, जिसके बाद फसल की ग्रोथ और कल्ले बहुत ही ज़बरदस्त दिखाई देंगे। और इसके अलावा बात करें कि एक आखिरी यूरिया ये हमें कब डालनी है, तो इसके लिए सबसे पहले हमें ये देखना होता है कि अगर हमारी फसल की ग्रोथ और कल्ले इतने ज़्यादा नहीं हुए तो फिर हमें क्या करना है कि तीसरी यूरिया में दो किलो आयरन लेना है, दो किलो मैग्नीशियम लेना है और पोटाश ये जरूर ले लेना है। और हो सके तो इनके साथ एक ह्यूमिक एसिड भी जरूर ऐड कर लें। ह्यूमिक एसिड के बहुत ज़्यादा बेनिफिट होते हैं। ये ज़मीन के जो पीएच लेवल होता है उनको मेंटेन करता है, सॉइल कंडीशनर का काम करता है, मतलब ज़मीन को भुरभुरी करता है और पौधों में जो रुकी हुई ग्रोथ होगी उनको चला देगा। मतलब एक आखिरी यूरिया के साथ धान की फसल में ह्यूमिक एसिड देने से धान के सारे कल्ले एक समान कर देगा। तो हमें क्या करना है कि urea plus iron plus magnesium plus humic acid और प्लस पोटाश, इन सबको आखिरी यूरिया में दे देना है। मगर पोटाश हमें तब देना होता है कि अगर हमने धान रोपाई के समय डीएपी या फिर एसएसपी खाद डाली है तभी हमें पोटाश देना है। अगर हमने धान रोपाई के समय एनपीके खाद डाली है तो फिर हमें आखिरी यूरिया में पोटाश देने की जरूरत नहीं होती है। सो इस तरीके से हमें सभी खादों को बारी-बारी से अपनी फसल के हिसाब से देते रहना है, तब जाके आप धान की फसल से एक बम्पर पैदावार ले सकते हो। बाकी धान की फसल में एग्जैक्ट टाइम पता होना चाहिए कि भाई कौन सी खाद कब डलेगी। और इसके अलावा जिसको डीएपी, एसएसपी और एनपीके खाद का पता नहीं है कि भाई हमें कब डालनी है, तो भाई आप ये वाली वीडियो जरूर देखो। धन्यवाद।